हेलो एवरीबॉडी, इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे kalyan jewellers ke bare mein. देखो यहाँ पे अगर हम लोग सबसे पहले समझते हैं kalyan jewellers ने पिछले लास्ट सिक्स मंथ्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे एक अच्छे खासे रिटर्न को डिलीवर किया है 26% एंड पिछले एक साल की बात करें तो यहाँ पे 200-250% के रिटर्न्स को डिलीवर किया है। आपको अल्टीमेटली पॉइंट ये समझना पड़ेगा कि जो ग्रोथ थी ना कंपनी में, it has been discounted at least for a while. अगर हम लोग यहाँ पर एक चीज समझते हैं तो, वरना किसी भी स्टॉक के अंदर आप इस तरीके का सर्ज नहीं देखते हैं जो आपने इस समय kalyan jewellers के अंदर नोटिस किया है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि यहाँ पे इनका ग्रोथ किस तरीके से आया है, वो बहुत समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे हम लोग चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं इसके quarter four, F Y twenty four को, वहां पे सबसे ज्यादा आइडिया लगेगा। देखो 204 कल्याण शोरूम्स जो हैं यहाँ पे अल्टीमेटली अब इनके हो गए हैं। उसमें अगर आप देखेंगे तो 76 फोको हैं, फोको होते हैं franchisee owned and company operated, वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको समझना है। 13 कैंडियर शोरूम्स हैं, कैंडियर इन्हीं का एक सब ब्रांड है। एंड इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं मिडिल ईस्ट के अंदर 36 kalyan jewellers के शोरूम हो गए। तो अल्टीमेटली जो एक्सपेंशन का फेज है ना वो बहुत जबरदस्त था। And market is a discounting machine, market is known to discount growth of the company, वो चीज हमें यहाँ पे होती हुई नजर आई है, जो आपको अल्टीमेटली फैक्टर समझना पड़ेगा। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं gold jewellery demand and ownership higher in rural India and rises with income levels, तो अगर आप देखेंगे तो रूरल इंडिया के अंदर डिमांड ज्यादा आ रही है एंड जैसे जैसे पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेगा it also tends to grow a lot. South constitute largest pie in the Indian jewellery market. अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो साउथ में इनका फोकस सबसे ज्यादा है एंड डोमिनेशन भी वहां पे सबसे ज्यादा है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू जहां से कंपनी जनरेट कर पाती है। वेडिंग वेयर सबसे ज्यादा बिकता है which is 60%, daily wear 30% next है और उसके बाद में फैशन वेयर है। एक बड़ी चीज यहाँ पर आपको ये समझनी पड़ेगी kalyan jewellers के केस में कि अब अगर आप दो चीजें यहाँ पर फैक्टर देखोगे, एक स्टॉक का पी 70 के आसपास है, इंडस्ट्री के पी को देखो, फिर आप देखो यहाँ पे इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ क्या है, 30% का सेल्स ग्रोथ, अगर 70 का पी यहाँ पे मेंटेन हो जाता है तो it's a good thing, but ultimately point ये समझना है कि उस पे तो जो वैल्यूएशन है वो यहाँ पे अल्टीमेटली कंपनी को सारे मिल चुके हैं। तो फिर फैक्टर क्या है? फैक्टर यहाँ पे सबसे बड़ा ये है इस कंपनी के केस में कि आप ये चीज नोटिस करोगे जैसे जैसे यहाँ से फॉरवर्ड लुकिंग ग्रोथ आएगी कंपनी में, सेल्स नंबर्स आएंगे, ग्रोथ नंबर्स आने लगेंगे, तो आप देखोगे कि वापस से हम लोग देखें कि इस स्टॉक के अंदर जो है एक रिकवरी आने लगेगी एंड उसके बाद में दोबारा से वो जर्नी कंटिन्यू होगी। जैसे लास्ट 3 इयर्स अगर आप यहाँ पर देखो तो बहुत अच्छा ग्रोथ जोन रहा है। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं इस कंपनी के अल्टीमेटली अगर हम लोग यहाँ पे इस कंपनी के नेट प्रॉफिट को देखते हैं तो उसके अंदर भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। तो ये सबसे बढ़िया पॉइंट होता है कि कंपनी मार्जिन को सस्टेन कर पाई है, एक आध परसेंट से जनरली फर्क पड़ता है, बट क्योंकि कंपनी की हाई ग्रोथ है तो इसलिए यहाँ पे बहुत ज्यादा एड नहीं होगा। बोरिंग्स में अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो लीज लायबिलिटीज 1170 करोड़ के हैं, वाइल 3300 करोड़ के शॉर्ट टर्म बोरिंग्स है। इन पे कंपनी वर्क भी हमें करती हुई नजर आई है अगर हम लास्ट 1 ईयर में देखते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे आपके स्क्रीन पर है। एफ आई आईज ने यहाँ पे स्टेक को काफी रैपिडली कम किया है, ये भी एक आपको फैक्टर समझना चाहिए यहाँ पे। दूसरी चीज यहाँ पर यह है कि डी आई आईज ने अपने स्टेक को रैपिडली ऐड भी किया है।
डीआईएस में देखते हैं भैया किसने इतनी पोजीशन बनाई है, तो Motilal Oswal mid cap fund ने यहाँ पे almost 1.29% of the stake acquire किया है। फ्रैंकलिन इंडिया ने अपने स्टेक को यहाँ पे बढ़ाया है इस पर्टिकुलर कंपनी के केस में। एंड पब्लिक के पास में अगर हम लोग बात करते हैं इस कंपनी के केस में, तो यहाँ पर आप देखोगे कि थोड़ा सा स्टॉक शेयर होल्डिंग कम होती नजर आई है। अब देखो ये जो फंड्स लेते हैं ये इतनी जल्दी एग्जिट नहीं लेते हैं, तो वो एक फैक्टर आपको समझना पड़ेगा। लॉन्जेविटी के हिसाब से जैसे मैं कह रहा हूँ कि ग्रोथ आ रही है, बट यहाँ पे in terms of the, uh, forward looking growth आपको चाहिए कि अब यहाँ से स्टॉक ऊपर मूव करे, तो आपको फॉरवर्ड लुकिंग रिजल्ट्स का भी वेट करना पड़ेगा। फोर्थ अगस्त 2023 को लास्ट 50 पैसे का डिविडेंड देखने को मिला था। kalyan jewellers के टॉप से अगर हम लोग एक चीज डिस्कस करते हैं, चार सौ इकतालीस बयालीस के आसपास में टॉप बना था कंपनी का। एक बार को हाई तो साढ़े चार सौ तक भी चला गया था, बट क्लोजिंग यहाँ पे मिली थी। अब देखो यहाँ से एक चैनल पैटर्न बना है और उसके साथ में स्टॉक नीचे जा रहा है। रिसेंटली 50 एम ए यहाँ पे ब्रेक हो गया था, बट अगर हम लोग देखते तो वापस रिकवर हुआ। आज के दिन उसी के आसपास में हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। तो ये पैटर्न में जब तक स्टॉक चल रहा है तब तक ये आप देख रहे हैं क्या जोन बन रहा है। एक बार ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आता है it will head back to 441। But एक चीज याद रखना कि यहाँ से जो इनिशियली ब्रेकआउट आते हैं ना, उनमें पुल बैक भी काफी जल्दी आता है। ये दो फैक्टर आपको कंसिडर करने। ये लेवल ब्रेक होता है एंड वापस से ऐसे मोमेंटम आने कंटिन्यू हो जाते हैं, फिर आप समझ सकते हैं कि हाँ यार ट्रेंड के अंदर रिवर्सल आने लगा। ये देखो हायर हाईएस्ट जैसे यहाँ से बनने लग जाए प्रीवियस हाई को बीट होके, तो आपको अच्छा आइडिया ऑटोमेटिकली लग जाएगा एंड उसके बाद में you will know. With that said, I really hope you guys enjoyed this episode. हम भी अपडेट ले लेंगे तब तक, एंड कोई भी डाउट है please feel free to ask me in the comment section below and I will see you guys in the next one.